अटल बिहारी वाजपेयी और Kgmu के एग्ज़ाम डेट में बहुत बड़ा बदलाव। क्या एग्ज़ाम डेट बढ़ेगी? आप अगर YouTube में जाओगे तो ऐसी वीडियो आपको भर भर के देखने को मिलेगी। तो क्या इस वीडियो के पीछे की सच्चाई मैं आपको पूरी एक्सप्लेन करने वाला हूं, और अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हो तो आपका जितना भी कंफ्यूजन है इसके रिगार्डिंग आपका दूर हो जाएगा। ठीक है, मैं आपको पूरा कंफ्यूजन दूर कर दूंगा और आज के बाद आप सही रास्ते पे बढ़ोगे, न कि ऐसे कंफ्यूजन वाले वीडियो में पड़ोगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो ये सारा कंफ्यूजन आप खुद से भी दूर कर सकते हो। आप ऑफिशियल वेबसाइट का सहारा लो। ये आप देख सकते हो, ये अटल बिहारी वाजपेयी का हम ऑफिशियल वेबसाइट में आए हुए हैं। यहाँ पे हम स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको सबसे पहले जो बैनर दिखेगा ये हमारा बीएससी नर्सिंग का रहेगा। ठीक है, पोस्ट बेसिक और बेसिक का। ठीक है, यहाँ पे आप देखो click here to view details, details आपको यहीं पे मिलेगी। आप इसको क्लिक करो। जैसे आप इसको क्लिक करोगे आपके सामने एक और पेज खुल के आएगी। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो बीएससी नर्सिंग हमें चूज करना है, ये वाली ऑप्शन। यहाँ पे इंफॉर्मेशन दिया गया है और रजिस्ट्रेशन, लॉगिन, पे, फिलअप फॉर्म ये सब दिया गया है। तो अगर आप इस ऑप्शन को डायरेक्ट क्लिक करते हो तो आप इसके रजिस्ट्रेशन पेज में पहुंच जाओगे। ठीक है, अब मैं यहाँ पे आ गया हूँ। अब देखो यहाँ पे हम नीचे जाएंगे तो यहाँ पे हमें दिख जाएगा रजिस्ट्रेशन लॉगिन करने के लिए जो डिटेल्स मांगा जा रहा है। ठीक है, यहाँ तक तो सही है, लेकिन इसके थोड़ा नीचे अगर हम जाएंगे तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, registration has been closed now. ठीक है, registration has been closed now, इसका मतलब क्या हुआ कि ये रजिस्ट्रेशन कंप्लीटली क्लोज्ड कर दिया गया है, कंप्लीटली इसका लिंक को यहाँ से हटा दिया गया। अब आप सर पटको या फिर कुछ और, आपका रजिस्ट्रेशन नहीं होने वाला है। ठीक है, क्योंकि इनका जो डेट था वो 18 मई था जो कि पार हो चुका है, अब ये रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। अब आप खुद सोचो आपका एग्ज़ाम डेट कब बढ़ती है, आपके एग्ज़ाम डेट में कब फेरबदल होती है। जब उसके फॉर्म भरने के डेट में कोई फेरबदल होती है, वो पोस्टपोन्ड होता है, तभी ऐसा होता है। और यहाँ पे ऐसा कुछ हमें देखने को नहीं मिल रहा है। ये टाइम से आई, टाइम से चली गई। ये फॉर्म भरने का जो डेट था वो 18 मई को टाइम से वो आई और लिंक यहाँ पे डीएक्टिवेट हो गया। तो अब हमारा जो नेक्स्ट डेट है वो है 25 मई। 25 मई को क्या है, तो ये डेट है एडमिट कार्ड का। ठीक है, तो अब देखो ये 110% आपका एडमिट कार्ड 25 मई को आ जाएगा। ओके, क्योंकि इस डेट पे कोई छेड़खानी नहीं हुआ है तो इस डेट पे भी नहीं होगा। आपका एडमिट कार्ड 25 को आ रहा है और उसके बाद इसका नेक्स्ट डेट है 4 जून जो कि आपका एग्ज़ाम डेट है, तो उस डेट में कोई भी चेंजेस नहीं आएगा। और अगर आपको अभी भी थोड़ा सा डाउट है तो आपका डाउट 25 मई को क्लियर हो जाएगा। मैं खुद आपको वीडियो बना के बताऊंगा। अगर आपका एडमिट कार्ड 25 मई को आ गया तो फिर तो आप श्योर हो जाओगे कि आपका एग्ज़ाम 4 जून को ही होगा, क्योंकि अभी तक कोई भी डेट में पोस्टपोन देखा नहीं गया। तो अगर आप कंफ्यूज रहते हो, इन सब चक्करों में रहते हो कि मेरा एग्ज़ाम डेट बढ़ेगा, तो आप बहुत गलत कर रहे हो, क्योंकि आपके पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है। 4 जून को आपका एग्ज़ाम होने वाला है और इतने कम टाइम में आप पढ़ाई से भटक के ये सब चक्करों में मत रहें। जो टाइम है उसको यूज करें और अपना सिलेक्शन की ओर बढ़े, ना कि अपना डिमोशन की ओर बढ़े। ठीक है, मैं आपको कंप्लीट जानकारी दे दिया हूँ इस वीडियो में। आपका जितना भी कंफ्यूजन था वो मैंने दूर कर दिया। आपका कोई भी एग्जाम डेट नहीं बढ़ने वाला है। ठीक है, कोई भी एग्जाम डेट नहीं बढ़ने वाला। अगर आप अभी तक सीरियस नहीं हो तो सीरियस हो जाओ, आखिरी के कुछ दिन अच्छे से पढ़ लो ताकि आपका सिलेक्शन हो जाए। तो आखिरी के कुछ दिनों में आप अपने रिवीजन को और अच्छे से करना चाहते हो तो आप हमारा ये 10,000 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का जो क्वेश्चंस बैंक है इसको आप परचेज कर लीजिए। इसमें आपको All Subject के क्वेश्चंस दिख जाएंगे, English Medium में रहेगी। और मैंने पहले ही बता दिया था कि इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं पूछेगा। आप इसको अगर पूरा कंप्लीट पढ़ लेते हो तो ठीक है। ये स्पेशल अटल बिहारी वाजपेयी Kgmu के लिए है। ये आपको हमारे ऐप में मिलेगी। ऐप को डाउनलोड कीजिए प्ले स्टोर में जाके, या फिर लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। और अधिक जानकारी के लिए आप इस हेल्पलाइन नंबर पे हमें कॉल कर सकते हो। ये आपको एक नाम मात्र फी के साथ दी जा रही है। तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, सभी लोग जाओ इसको डाउनलोड कर लो। अभी आपके सामने बस कुछ ही दिन बचे हैं, तो आप कुछ दिन में बस इस PDF को ही पढ़ लो, आपका रिवीजन भी हो जाएगा और आपका मैक्सिमम क्वेश्चंस यहीं से पूछेगा, क्योंकि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के साथ आता है और इससे बाहर आपका क्वेश्चंस ना के बराबर जाएगा। ठीक है, तो तैयारी को अच्छे से करो, लास्ट के कुछ दिनों में अच्छे से तैयारी करो और अच्छा अपना रिजल्ट बनाओ। ठीक है, तो इन्फॉर्मेशन अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिएगा, सभी के साथ शेयर कर दीजिएगा, और जो लोग पहली बार चैनल में आए चैनल को SUBSCRIBE जरूर कीजिएगा और हमारा ऐप को डाउनलोड करना ना भूले, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।